जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में सेना का एक वाहन सड़क से फिसल कर पलट गया, जिससे एक जवान की मौत हो गई और 9 सैन्य कर्मियों सहित 13 लोग घायल हो गई अधिकारियों ने शनिवार को यह जानकारी दी, उन्होंने बताया कि घायलों में चार नागरिक भी शामिल हैं अस्पताल ले जाया गया जहां उनकी हालत स्थिर बताई गई है सेना की श्री नगर स्थित 15 वी कोर, जिसे चिनार कोर के नाम से भी जाना जाता है, ने बताया कि कुलगाम के डी-एच पोरा इलाके में यह है रात एक उपरेशन के दौरान हुई, चिनार कोर ने कहा दुखद बात यह है कि एक सिपाही की जान चली गई, जबकि कुछ सैनिक घायल हो गए, जिन्हें तुरंत चिकितसा देख भाल के लिए ले जाया गया, सभी सैनिकों की हालत स्थिर है तो दोस्तों, मैं भगवान से यही दूआ करता हूँ कि वीर जवान की आत्मान को भगवान अपने श्री चरणों में स्थान दे और इस दुख की घड़ी में उनके परिजनों को दुख सहन करने की क्षमता दे जब तक सूरज चांद रहेंगे, तब तक वीर बलिदानी आपा नारी आपका नाम रहेगा